महाराष्ट्र में एनसीपी कोटे से मंत्री Nawab malik को लेकर अभी अभी एक बड़ी अपडेट आ रही है। Nawab malik के बारे में आप सबको पता ही होगा कि दो दिन पहले इनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने की वजह से इनको जो है जेल से जेजे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया था और वहां पर इनको आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया था। आईसीयू में ये एडमिट थे। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में कल जो है स्पेशल कोर्ट में Nawab malik के वकील के द्वारा बताया गया कि Nawab malik को जेजे हॉस्पिटल से फिर से जेल में शिफ्ट कर दिया गया है, वो भी उनके फैमिली को बिना बताए ही। ये सीधे सीधे आरोप भी लगाया गया और बताया भी गया कि कल जो है जेजे हॉस्पिटल से Nawab malik को फिर से जेल में शिफ्ट कर दिया गया है। साथ में ही Nawab malik के वकील के द्वारा बोला, मांग किया गया कि Nawab malik की हालत अभी पूरी तरह से सही नहीं है और उनको अपनी किडनी की सर्जरी भी करानी है, तो उनको एक बार फिर से जेजे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर देना चाहिए। ये बात सीधा सीधा Nawab malik के वकील के द्वारा बोला गया है। Nawab malik के वकील तारक सैयद ने गुरुवार को उन्हें डिस्चार्ज किए जाने की जानकारी कोर्ट को दी है। अदालत जेजे अस्पताल से एक निजी अस्पताल में स्थानांतरित करने की उनकी याचिका पर सुनवाई करने वाली मांग पर कल जो है सुनवाई कर रहा था। तब यह मांग की गई थी कि उनकी स्वास्थ्य की स्थिति को देखते हुए उन्हें फिर से जेजे अस्पताल में भर्ती कराया जाए और मलिक के साथ में एक निजी डॉक्टर की उपस्थिति में आवश्यक परीक्षण भी कराया जाए। Nawab malik के वकील कई इस बात का जवाब देते हुए ईडी की ओर से पेश अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल अनिल सिंह ने अदालत से कहा कि एजेंसी को उनके अस्पताल में भर्ती होने से कोई आपत्ति नहीं है। उन्होंने कहा कि उन्हें एक निजी अस्पताल के बजाय जेजे हॉस्पिटल में भर्ती कराया जाना चाहिए। उन्होंने आगे अदालत को बताया कि सभी आवश्यक परीक्षण द्वारा संचालित सुविधा से उपलब्ध है। जेजे हॉस्पिटल सारी सारी सुविधाओं से लैस है, तो उनको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, उनको जो है जेजे हॉस्पिटल में ही एडमिट करा देना चाहिए। आपको बता दूं कि मलिक ने किडनी की बीमारी के लिए सर्जरी के लिए छः सप्ताह की मेडिकल जमानत के लिए आवेदन किया था और कहा था कि वैकल्पिक रूप से उन्हें अपनी सर्जरी और इलाज के लिए एक निजी अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया जाए। ईडी ने उनकी याचिका का विरोध किया था और अपने जवाब में कहा था कि याचिका के जरिए वह कानून के शिकंजे से बचना चाहते हैं। वहीं अगर बात की जाए कोर्ट के फैसले की, तो अभी तक कोर्ट की तरफ से इस पर फैसला नहीं सुनाया गया है। अभी ईडी के द्वारा इस पर जो है पूरी तरह से जांच की जाएगी। अगर Nawab malik को सच में जरूरत पड़ेगी उनको हॉस्पिटल में फिर से एडमिट कराने की, तो ईडी के द्वारा बोला गया है कि हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है अगर Nawab malik को जेजे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाता है। तो हो सकता है कि Nawab malik को उनकी तबीयत खराब होते हुए देखते हुए फिर से एक बार जेजे हॉस्पिटल में एडमिट कराया जा सकता है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।